ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। संस्थान की तरफ से चार इम्पॉर्टेंट अपडेट आए हैं फरवरी महीने के दर्शन टिकट को लेकर। एक एक करके जानते हैं कौन से हैं वो टिकट्स और क्या है उसके क्राइटेरिया। सबसे पहला जो टिकट है वो है electronic dip Arjita Seva tickets. ये टिकट्स कल यानी 18 नवंबर को रिलीज हो रहा है फरवरी महीने के लिए। इन सेवाओं को ELECTRONIC DIP इसीलिए कहा जाता है क्योंकि एक मशीन लकी ड्रॉ निकालता है आपके रजिस्ट्रेशन नंबर का। तो सबसे पहले आपको रजिस्टर कराना पड़ता है कोई भी सेवा, जो भी आप सेवा में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। इन सारी सेवाओं को ELECTRONIC DIP यानी एक लकी ड्रॉ इसलिए रखा जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा डिमांड होता है इन सेवाओं को देखने के लिए, क्योंकि सारी सेवाएं गर्भगृह में भगवान के एकदम करीब होती हैं। भगवान को देखने का मौका आपको बहुत नज़दीक से मिलता है, इसीलिए सभी भक्तों को इक्वली राइट्स मिले, इसीलिए संस्थान एक लकी ड्रॉ रखता है जिसमें अगर आपने रजिस्टर किया है कोई सेवा और उस रजिस्ट्रेशन नंबर का आपको रिजल्ट आ जाता है और आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको मौका मिलता है भगवान की इन सेवाओं में पार्टिसिपेट करने का। कुछ सेवाएं जैसे सुप्रभातम, तोमाला, अष्टदल पाद पद्माराधना, ये कुछ ऐसी सेवाएं हैं जो बहुत नज़दीक से कराई जाती हैं और मुख्य मूर्ति यानी मेन आइडियल को कराया जाता है। ये सारी सेवाएं अर्ली मॉर्निंग की सेवाएं होती हैं जो लगभग सुबह सुबह होती हैं, तो इस बात की भी जानकारी रखें। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दो दिन का होता है, तो यहाँ पर 18 नवंबर सुबह 10 बजे से चालू होता है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। रजिस्ट्रेशन कराते समय आपको एक भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आप जिस भी सेवा में सिलेक्शन करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ट्वेंटियथ सुबह 10 बजे तक रहेगा। इस बीच में आप किसी भी सेवा में सिलेक्शन कर सकते हैं यानी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ट्वेंटियथ लगभग तीन बजे के आसपास रिजल्ट आ जाता है और ये रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट में ही आता है, आप चेक कर सकते हैं। अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर सिलेक्शन हो जाता है तो आपको पेमेंट के लिए ऑप्शन आएगा, उसके लिए भी थोड़ा समय दिया जाता है। जिस भी सेवा का आपको पेमेंट करना होता है आपको पेमेंट कर देना है, तब आपको कंफर्मेशन टिकट आ जाता है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। एक मोबाइल से दो लोगों का रजिस्ट्रेशन मैक्सिमम हो सकता है। अगर सिलेक्शन भी होता है तो दो लोगों का इकट्ठा सिलेक्शन होता है और अगर सिलेक्शन नहीं होता है तो आप किसी और टिकट के लिए भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने Arjita Seva के लिए टिकट्स बुक कर लिया है तो 90 डेज का गैप होना चाहिए अगले दर्शन के लिए। अब बढ़ते हैं दूसरे अपडेट की ओर। ये है Arjita Seva tickets. ये टिकट्स भी सेवा टिकट्स है जहां पर आपको सेवा के साथ साथ दर्शन भाग्य भी मिलते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नज़दीक से नहीं, जय विजय गड़पा यानी थोड़ी दूरी से होता है, जो कि नॉर्मली सभी भक्तों को कराया जाता है वहीं से होता है, लेकिन एक्स्ट्रा आपको सेवा भी देखने का मौका मिलता है। ये सारी सेवाएं उत्सव मूर्ति यानी मेन मूर्ति की नहीं होती। कुछ सेवाएं जैसे उंजल सेवा, ब्रह्म महोत्सव, कल्याणोत्सवम, इस तरह की कुछ सेवाएं होती हैं जिसमें से कल्याणोत्सवम और ब्रह्म महोत्सव मंदिर के बाहर होते हैं कल्याण मंडपम में, वहाँ सेवा होने के बाद आपको लाइन में भेजा जाता है दर्शन के लिए। कोई भी सेवा में यहाँ पर आप सेलेक्ट होते हैं, चाहे वो उंजल सेवा हो, कल्याणोत्सवम हो, सहस्त्र दीपालंकरण सेवा हो, सभी सेवाओं के बाद आपको जो मुख्य मूर्ति है उनके दर्शन ज़रूर हो जाते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन याद रहे, सेवा में जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन्हें कंपलसरी ट्रेडिशनल ड्रेस पहनना ही है, नहीं तो उन्हें वापस भेज दिया जाता है। तो इस बात की खास ध्यान रखें। तो यहाँ भी वही है, एक मोबाइल से मैक्सिमम दो लोगों के लिए बुकिंग हो सकती है। सारी सेवाएं, जो भी सेवाएं उपलब्ध होती हैं उनके रेट्स आपको उसी समय जब आप बुक करते हैं तभी आपको रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, आपको वहीं पर चेक करना पड़ता है। मैक्सिमम थाउजेंड के अंदर अंदर ही सारी सेवाओं का टिकट होता है। तो ये टिकट्स यानी Arjita Seva टिकट्स फरवरी महीने के लिए नवंबर ट्वेंटी फर्स्ट सुबह दस बजे ऑफिशियल वेबसाइट में रिलीज होंगे। आपको वहां जाकर बुकिंग करानी है। ELECTRONIC DIP में रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है, सेवाओं में कैसे बुकिंग करानी है, सबकी अलग से वीडियो मैंने बनाई है। लिंक्स सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। बढ़ते हैं आगे और समझते हैं अगले अपडेट को। अगला अपडेट है ऑनलाइन Virtual Seva टिकट, जिसे फाइव हंड्रेड रुपीज़ का टिकट भी कहा जाता है। इस प्रोसेस में दो बार आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। सबसे पहला जो रजिस्ट्रेशन होता है उसी समय आपको एक सेवा को सेलेक्ट कर लेना पड़ता है और उसी समय आपको पाँच सौ रुपये का टिकट कटा लेना पड़ता है। सेवा को सेलेक्ट करने के लिए आप कोई भी सेवा को सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप tirumala जाकर भगवान के दर्शन या सेवा में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ये वर्चुअल सेवा है, यानी आप घर में बैठ के एस वी बी सी चैनल, जो कि संस्थान का ऑफिशियल चैनल है, आपको वहाँ पर सेवा देखना पड़ता है। लेकिन मैक्सिमम लोग ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का टिकट इसलिए कटाते हैं क्योंकि इस सेवा को पहले ही बुक कर लेने से आपको थ्री सिक्सटी फाइव डेज यानी एक साल के अंदर अंदर कभी भी आप दर्शन टिकट को भी बुक कर सकते हैं, जिसका आपको फिर से पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। उसी पाँच सौ में आपको दर्शन टिकट भी मिलता है, जिसमें आप डायरेक्ट tirumala जाकर भगवान के दर्शन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम होता है, ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आप फरवरी में सेवा को सेलेक्ट करते हैं तो फरवरी महीने का ही आपको दर्शन टिकट मिले। हो सकता है मार्च का मिले या अप्रैल का मिले, तो ये पूरी तरह से संस्थान के दर्शन टिकट के अवेलेबिलिटी पर डिपेंड करता है। तो ये टिकट्स वो लोग बुक करते हैं जिन्हें ज़्यादा जल्दी नहीं है और कंपलसरी नहीं है कि उसी महीने में दर्शन करना है। एक साल के अंदर अंदर कभी भी आप दर्शन कर सकते हैं। तो दो बार आपको बुकिंग करानी होती है। सबसे पहले सेवा के दौरान आपको पैसा दे देना होता है, दूसरी बार आपको ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाकर अवेलेबिलिटी देखना पड़ता है। अगर अवेलेबिलिटी है तो आप दर्शन टिकट को बुक कर सकते हैं। एक मोबाइल से मैक्सिमम दो लोगों के लिए बुकिंग हो सकती है। तो ये है Virtual Seva पाँच सौ रुपए का टिकट। तो ये टिकट्स ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को दोपहर तीन बजे रिलीज हो रहा है ऑफिशियल वेबसाइट में फरवरी महीने के लिए। बढ़ते हैं आगे और समझते हैं अगले अपडेट को।
ये अपडेट है अंग प्रदक्षिणा टिकट्स के बारे में। ये टिकट्स बिल्कुल फ्री टिकट्स है, इसमें आपको कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। ये टिकट्स हैवी डिमांडेड टिकट्स है, लगभग एक दो मिनट में ही टिकट्स खत्म हो जाते हैं। यहाँ पर अंग प्रदक्षिणा टिकट का मतलब होता है आपको मंदिर के आगे लगभग 200 मीटर तक प्रदक्षिणा करना पड़ता है भीगे वस्त्रों से। जिस भी दिन आपका दर्शन होता है उसके पहले ही दिन 12 बजे रात को स्वामी पुष्करनी नदी के पास में आपको रिपोर्ट करना पड़ता है। वहाँ पर स्नान करके भीगे कपड़ों से ही आपको वेट करना पड़ता है। लेडीज के लिए अलग लाइन होता है, जेंट्स के लिए अलग लाइन होता है। लेडीज का प्रदक्षिणा हो जाने के बाद जेंट्स का प्रदक्षिणा होता है। लगभग 200 मीटर के प्रदक्षिणा के बाद आपको कंपार्टमेंट्स में बैठाया जाता है। वहां पर भी लेडीज अलग बैठती हैं, जेंट्स अलग बैठते हैं। और थोड़ी देर के बाद लगभग सुप्रभातम सेवा यानी अर्ली मॉर्निंग भगवान को जब उठाया जाता है और मंत्र उच्चारण किया जाता है, उस समय आपको भगवान के दर्शन कराए जाते हैं। तो ये बहुत ही कठिन सेवा माना जाता है, लेकिन मान्यता है कि जो लोग भी अंग प्रदक्षिणा करते हैं उनके सारे पाप धुल जाते हैं, ऐसी मान्यता है। भगवान के लिए कितने भी कष्ट सहने के लिए बहुत सारे भक्त तैयार रहते हैं। तो ये टिकट्स फरवरी महीने के लिए नवंबर 23 को सुबह 10 बजे रिलीज हो रहा है। तो फिलहाल चार अपडेट संस्थान ने रिलीज किए हैं। आगे आज या कल सुबह तक बाकी के सारे अपडेट्स आ जाएंगे, जैसे 300 रुपीज़ SSD tickets के, सीनियर सिटीजन, फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के tickets, Srivani trust donation tickets और tirumala और tirupati एकोमोडेशन। तो जो लोग फरवरी में जा रहे हैं उनके लिए लगभग हर अपडेट अभी 2-3 दिन में आ जाएंगे। सारे अपडेट्स को फॉलो करते रहें। आशा करती हूँ इस वीडियो से भी आपको बहुत सारी जानकारी मिली होगी। ऑनलाइन Virtual Seva यानी 500 रुपीज़ टिकट की booking process, Arjita Seva electronic dip की booking process और क्या है electronic dip में बहुत ज़्यादा नज़दीक से कराए जाने वाले सेवा की पूरी डिटेल्स अलग से मैंने वीडियोस बनाई है। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक करें। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।